हेलो बच्चों, मैं NEHA SAIN nav bharti परिवार में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण में शब्द निर्माण की प्रक्रिया का पहला प्रकरण अर्थात संधि। शब्द बनाने के लिए हमें चार चीज़ों का जानना बहुत आवश्यक है, जिनमें सबसे पहली बात आती है संधि। क्योंकि हम इससे पहले वर्ण विचार पढ़ चुके हैं, तो वर्ण विचारों में हमने पढ़ा था स्वर और व्यंजनों के बारे में। उन्हीं और स्वर स्वर और व्यंजनों के मेल से किसका निर्माण होता है? शब्दों का निर्माण होता है। तो उनका जो मेल होता है ना, वही क्या कहलाता है? संधि कहलाता है। तो चलिए संधि के बारे में जानते हैं, पढ़ते हैं और देखते हैं। संधि क्या होती है? संधि संधि शब्द का अर्थ है मेल, मेल अर्थात जोड़ या फिर संयोग। दो निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो विकार अर्थात परिवर्तन उत्पन्न होता है वह ही संधि कहलाता है। जब वर्णों या स्वरों को पास लाया जाता है, उनको मिलाया जाता है, मेल होता है उनमें, तो उनमें विकार उत्पन्न होना आवश्यक है, अर्थात परिवर्तन होना आवश्यक है। और वही परिवर्तन या वही विकार क्या कहलाता है? संधि कहलाता है। जैसे ने धन अन नयन, अब यहाँ पर ए और अ मिलके अय हो गया, तो ने यहाँ पर दोनों स्वरों के मिलने पर जो विकार उत्पन्न हुआ वो क्या हुआ? अय। फिर गई धन अक गायक, ऐ और अ के मिलने पर आय विकार उत्पन्न हुआ तो वो गायक हो गया। नौ धन एक नाविक, यानी औ और ई मिलके आव हो गया। फिर देव धन इंद्र देवेंद्र हो गया, व का अ और इंद्र का ई दोनों मिलके क्या हो गए? ए रूपी विकार उत्पन्न कर रहे हैं। भानु धन उदय, तो भानु का छोटा ऊ और उदय का छोटा ऊ, ये दोनों छोटे ऊ मिलकर के यहाँ बड़े ऊ का विकार उत्पन्न कर रहे थे। अर्थात जब निकट दो निकटवर्ती वर्णों का परस्पर मेल किया जाता है तो उनसे उत्पन्न होने वाला विकार ही क्या कहलाता है? संधि कहलाता है। बच्चों ये जो प्लस का निशान आपको दिख रहा है, इस प्लस के निशान के जस्ट पहले और प्लस के निशान के जस्ट बाद में पहले वाले का आखिरी आपको स्वर देखना है, आखिरी व्यंजन देखना है, और दूसरे वाले पद का आपको पहला स्वर या व्यंजन देखना है। ठीक है, आगे देखते हैं संधि के भेद। संधि तीन प्रकार की होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। आइए विस्तार से पढ़ते हैं। स्वर संधि मैंने आपको बताया था वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के स्वर और व्यंजन। तीसरा अयोगवाह होता है जो कि ना स्वर होता है ना व्यंजन होता है। ठीक है, तो स्वर संधि के अंदर दो स्वरों के मेल से उत्पन्न होने वाला विकार ही क्या कहलाता है? स्वर संधि कहलाता है। अर्थात प्लस का साइन जो था, प्लस का निशान जो था, उसके आगे वाला जो शब्द है उसमें भी स्वर होना चाहिए और पीछे वाला जो शब्द है उसमें भी स्वर होना चाहिए, और दोनों मिलकर जो विकार उत्पन्न कर रहे हैं यहाँ पर वो भी स्वर का ही हो रहा है। जैसे विद्या धन आलय, विद्या का अ और आलय का अ दोनों मिलके क्या हो गए, यहाँ आ विकार दे रहे हैं, आ का परिवर्तन हो रहा है, तो दोनों का क्या होगा? विद्यालय।
आगे देखिए, स्वर, जिस प्रकार संधि के तीन प्रकार होते हैं ना बच्चों, ऐसे ही स्वर संधि के भी पांच प्रकार होते हैं। कौन कौन से? दीर्घ संधि, गुण संधि, यण संधि, वृद्धि संधि और अयादि संधि। चलिए पढ़ते हैं इनके बारे में। दीर्घ संधि। दीर्घ संधि क्या होती है बच्चों? जैसे कि नाम से आपको पता पड़ रहा है दीर्घ, दीर्घ का मतलब क्या होता है? बड़ा, ठीक है। तो सूत्र अकः सवर्ण दीर्घ, अर्थात अक प्रत्याहार के बाद उसका सवर्ण आए तो दोनों मिलकर दीर्घ हो जाते हैं। ह्रस्व या दीर्घ अ ई उ के बाद यदि ह्रस्व या दीर्घ अ ई उ आ जाए तो दोनों मिलकर दीर्घ आ ई और उ हो जाते हैं। कहने का तात्पर्य यहाँ ये है कि यदि प्लस के आगे और प्लस के पीछे दोनों में अ परिवार आए, अ परिवार यानी अ या आ में से कोई सा भी स्वर आए, या छोटी या बड़ी में से कोई सा भी स्वर आए, या छोटे उ या बड़ा उ में से कोई सा भी स्वर आए, आप इनको परिवार बना लीजिए। अ आ का, छोटी ई बड़ी ई का, छोटा उ और बड़ा उ का। तो इन तीनों परिवारों में से कोई भी स्वर आते हैं तो उनके मिलने पर जो विकार उत्पन्न होता है वो अ वाले परिवार का आ होगा, ई वाले परिवार का बड़ी ई होगा और उ वाले परिवार का बड़ा उ होगा। देखो कैसे, अ आ या अ आ बराबर आ होता है। कैसे? धर्म धन अर्थ, धर्मार्थ। धर्म धन अर्थ धर्मार्थ हो गया। आप धर्म का अ और अर्थ का अ, आपको प्लस से पहले वाले का शब्द का क्या देखना है? अंतिम स्वर देखना है, अंतिम वर्ण देखना है, और दूसरे वाले शब्द का पहला वर्ण देखना है, और उन दोनों को, उन दोनों के मेल पर उत्पन्न होने वाला विकार ही क्या है हमारा? संधि है। तो यहाँ पर धर्म का अ और अर्थ का अ दोनों मिलके क्या हो गए? आ हो गए। तो क्या आया हमारा? धर्मार्थ। फिर देखिए हिम धन आलय, ऊपर वाले उदाहरण में दोनों में अ और अ था, नीचे वाले उदाहरण में अ धन आ है, तो इसको मिलाने पर भी आ विकार उत्पन्न होता है। हिमालय। विद्याधन अर्थी, अब पहले वाले में आ है और दूसरे वाले में अ है, ये दोनों मिलकर भी किसका दे रहे हैं? आ का। विद्यार्थी। विद्याधन आलय, अब दोनों पदों में आ का मेल हो रहा है, दोनों पदों में आ स्वर है, इसलिए यहाँ पर भी क्या आएगा? आ आएगा। कहने का मतलब आपको समझ में आया कि आपने मैंने जो बताया था आपको, आप पूरा परिवार मानिए इसको, अ का परिवार, ई का परिवार और उ का परिवार। तो अ का परिवार के उदाहरण आपको समझ में आ गए। अब ई के परिवार के उदाहरण देखते हैं। छोटी ई प्लस छोटी ई बराबर बड़ी, जैसे रवि धन इंद्र बराबर रवींद्र। अब रवि का छोटा ई और इंद्र का छोटा ई दोनों मिलके क्या हो गए? बड़ा ई हो गए। नीचे देखिए, छोटी ई धन बड़ी बराबर बड़ी, मतलब गिरी धन ईश बराबर गिरीश। अब गिरी में क्या है? छोटी ई है, और ईश में क्या है? बड़ी ई है। दोनों मिलके क्या दे रहे हैं? बड़ी ई दे रहे हैं। फिर बड़ी ई धन छोटी ई बराबर बड़ी, मही धन इंद्र महींद्र।
बड़ी ई धन बड़ी ई बराबर बड़ी, जैसे नदी धन ईश नदीश। अर्थात कैसे भी जोड़ो, कैसे भी इनको योग करो, कैसे भी इनका मेल करो, बराबर क्या आना चाहिए? बड़ा स्वर, दीर्घ स्वर आना चाहिए। ठीक है, छोटा ऊ और बड़े ऊ की संधि देखिए, छोटा ऊ धन छोटा ऊ बराबर बड़ा ऊ, भानु धन उदय भानुदय। छोटा ऊ और छोटा ऊ मिलके क्या हो गए यहाँ? बड़ा ऊ हो गए। फिर देखिए छोटा ऊ धन बड़ा ऊ बराबर बड़ा ऊ, जैसे लघु धन उर्मी, लघु का छोटा ऊ और उर्मी का बड़ा ऊ, दोनों मिलके क्या हो गए यहाँ पर? बड़ा ऊ हो गए। फिर देखिए बड़ा ऊ धन ऊ बराबर बड़ा ऊ, वधु धन उत्सव, वधु का बड़ा ऊ और उत्सव का छोटा ऊ, दोनों मिलके क्या हो गए? बड़ा ऊ हो गए। फिर बड़ा ऊ और बड़ा ऊ मिलकर के भी बड़ा ऊ ही होते हैं, तो भू धन ऊर्ध्व भूर्ध्व। अर्थात इन स्वरों के मेल से उत्पन्न होने वाला विकार भी क्या है यहाँ पर? दीर्घ स्वर के रूप में हमें प्राप्त हो रहा है, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? दीर्घ संधि कहा जाता है। आगे देखते हैं गुण संधि। क्या होती है गुण संधि? तीन परिवार आप पढ़ चुके हैं, कौन कौन से? अ का परिवार, छोटी ई का परिवार और छोटे ऊ का परिवार। अब इससे आगे चलते हैं। इसमें अ आ के आगे ई ई हो तो ए, उ ऊ हो तो ओ तथा री हो तो अर हो जाता है। अब देखो कैसे हो जाता है, इसे गुण संधि कहते हैं। वो फैमिली हमारी खत्म हो गई। अब प्लस से पहले यदि अ या आ में से कोई स्वर है और प्लस के बाद में छोटी ई या बड़ी ई में से कोई स्वर है या छोटा ऊ या बड़ा ऊ में से कोई स्वर है, यदि ई है तो वो ए हो जाएगा और यदि ऊ है तो वो ओ हो जाएगा। अर्थात एक मात्रा वाले शब्द हमारे गुण संधि के अंतर्गत आते हैं। जैसे अ धन ई बराबर ए, नर धन इंद्र नरेंद्र, तो नर का अ और इंद्र का ई दोनों मिलके क्या हो गए यहाँ, क्या विकार उत्पन्न हुआ? ए के रूप में। फिर देखिए अ धन ई बड़ी ई है यहाँ बराबर ए, वापस वही नर धन ईश नरेश हो गया। फिर आ धन ई ए, महाधन इंद्र क्या हो गया? महेंद्र। फिर आ धन ई ए हो गया, वापस महाधन ईश क्या हो गया? महेश हो गया। अ के बाद में क्या है? छोटी ई या बड़ी ई आए, अ या आ के बाद में छोटी या बड़ी ई आने पर उनमें जो विकार उत्पन्न होता है वो क्या हो जाता है? ए के रूप में प्राप्त होता है हमें, एक मात्रा वाला ए। ठीक है, आगे देखिए अ धन उ बराबर ओ, ज्ञान धन उपदेश ज्ञानोपदेश। तो अ और उ मिलके क्या हो गए यहाँ? ओ हो गए। यदि अ के बाद में ई आ रहा है तो वो ए है और अ के बाद में अगर उ आ रहा है तो वो क्या हो गया? ओ हो गया। आ धन उ बराबर ओ, जैसे महाधन उत्सव महोत्सव। अ धन उ बराबर ओ, जल धन उर्मी जलोर्मी। आ धन उ बराबर ओ, महाधन उर्मी महोर्मी। आया समझ में बच्चों? आगे देखिए वृद्धि संधि।
अ आ का ए ऐ से मेल होने पर तत् ऐ हो, हो जाता है तथा अ आ का ओ औ से मेल होने पर वो औ हो जाता है। इसे वृद्धि संधि कहते हैं। गुण संधि में आपने क्या देखा था? एक मात्रा वाले शब्द। अब आप वृद्धि संधि में देखेंगे दो मात्राओं वाले शब्द, ठीक है। वहां पर क्या था? और अ या अ आ के बाद में छोटी ई या बड़ी ई आती है तो वो ए हो जाता है एक मात्रा वाला, और छोटा ऊ या बड़ा ऊ होता है तो वो ओ हो जाता है एक मात्रा वाला। लेकिन यदि अ या आ के बाद में ए या ओ या ऐ या औ आता है तो बराबर ऐ या औ ही होता है। ऐ की भी दो मात्रा होती है और औ की भी दो मात्रा होती है। देखो कैसे, अ धन ई बराबर ऐ, एक धन एक। अब एक का अ और दूसरे वाले एक का ए, दोनों मिलके क्या हो गए यहाँ? ऐ हो गए। तो उदाहरण क्या हो गया हमारा? एक एक। फिर देखिए अ धन ऐ, अब अ धन ऐ भी क्या होता है? ऐ होता है। मत धन ऐक्य, तो क्या हो गया? मतैक्य, ठीक है। मतलब बराबर क्या आएगा आपका? ऐ और औ ही आएगा। आ धन ए बराबर ऐ, सदा धन ए सदैव। आ धन ऐ बराबर ऐ, महाधन ऐश्वर्य माहेश्वर्य। फिर अ धन ओ बराबर औ, वन धन औषधि वनौषधि। आ धन ओ बराबर भी औ होता है, महाधन औषधि महौषधि। फिर अ धन औ भी औ होता है, परम धन औषध परम औषध। आ धन औ बराबर औ यानी महाधन औषध महौषध। आया समझ में? आगे देखिए यण संधि। अब यण संधि क्या होता है? इसमें अगर छोटी या बड़ी ई के आगे कोई वी जाती है यानी असमान स्वर होने पर ई या बड़ी ई का क्या हो जाता है? य हो जाता है। कहने का मतलब अगर ई के बाद में ई स्वर आया तो वो क्या हो जाएगा बच्चों? वो हो जाएगा दीर्घ संधि, क्योंकि ये ई का परिवार हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या करना है आपको, अगर प्लस से पहले वाले शब्द में छोटी ई के शब्द आते हैं तो वो छोटी ई के शब्द या बड़ी ई के शब्द किस में बदल जाते हैं? य में बदल जाता है। वो जो ई की मात्रा जो होती है ना बच्चों, वो य में बदल जाती है, ठीक है। असमान स्वर आने पर यदि प्लस से पहले छोटी ई या बड़ी ही है और प्लस के बाद में कोई अन्य स्वर है तो वो क्या हो जाता है? ई का य हो जाता है, ठीक है। फिर अगर उ या बड़ा उ प्लस से पहले छोटा उ या बड़ा उ में से कोई एक है और प्लस के बाद में कोई अन्य स्वर है, उ या बड़ा उ नहीं होना चाहिए। यदि उ या बड़ा उ हुआ तो वो दीर्घ संधि में चला जाएगा, क्योंकि ये एक परिवार के हो गए तो वहाँ बड़ा उ आ जाएगा, ठीक है। तो उ या बड़े उ के आगे कोई अन्य स्वर आता है तो उ का क्या हो जाता है? व हो जाता है, ठीक है बच्चों। और अगर री आता है तो वो आधे र में बदल जाता है। देखिए कैसे, ई धन अ बराबर य, यदि धन अपि, यद्यपि। अब देखो द में छोटी की मात्रा है या नहीं है, तो इस छोटी की मात्रा को हम किसमें बदलेंगे? य में बदलेंगे, और य कैसा? आधा य। और पीछे वाला जो अस्वर है वो द में जुड़ करके उसे, सॉरी य में जुड़ करके उसे पूरा बनाएगा। द यहाँ आधा रह गया और य जो है उसमें अ जुड़ के य को पूरा कर दिया, तो हमारा उदाहरण क्या हो गया यहाँ? यद्यपि। आगे देखिए, बड़ी ई धन आ बराबर य, जैसे इति धन आदि इत्यादि। अब छोटी ई है यहाँ पे इति में भी, इति में छोटी ई और आदि का आ, त में से हमने ई निकाला, क्या बचा? य, तो आधा रह गया और पीछे वाला अ उसमें जोड़ा तो क्या हो गया? वो यादी हो गया। आधे त और ई को उसमें ऐसे की वैसे जोड़ दो, क्या हो गया? इत्यादि। नेक्स्ट देखिए, नदी धन अर्पण नद्यर्पण, देवी धन आगमन देव्यागमन। अब यहाँ पर देवी धन आगमन, तो ई का, ई को किसमें बदला हमने? य में बदला, और पीछे वाला जो आ है वो उसमें जुड़ करके उसे पूरा बना रहा है। आगे देखिए, उ धन अ बराबर व, वो तो किसके उदाहरण थे? य के उदाहरण थे। अब व के उदाहरण देखिए, देखिए प्लस से पहले छोटा उ आ रहा है या नहीं? आ रहा है, और छोटे उ के बाद में, बाद वाले शब्द में क्या है? अ आ रहा है, अन्य स्वर आ रहा है, तो दोनों मिलके क्या करेंगे? छोटा उ तो किसमें बदल जाएगा? व में बदल जाएगा, और पीछे वाला स्वर उस व में जुड़ करके उसे पूर्ण रूप प्रदान करेगा। अनुधन अय अन्वय, सुधन आगत स्वागत, अनुधन एषण अन्वेषण। फिर देखिए री का उदाहरण, पितृधन आज्ञा पित्राज्ञा। री किसमें बदला? र में बदला, और त में जब र जुड़ता है तो वो क्या हो जाता है? त्र हो जाता है। ठीक है, ऐसे ही महाधन ऋषि क्या हो जाता है? महर्षि हो जाता है। सप्तधन ऋषि क्या हो जाता है? सप्तर्षि हो जाता है। मातृधन आज्ञा क्या हो जाता है? मात्राज्ञा हो जाता है। ठीक है, आगे देखिए अयादि संधि। स्वर संधि का पांचवा और अंतिम भेद कौन सा है? अयादि संधि। इसमें क्या होता है बच्चों? ए आई और ओ औ से परे किसी भी स्वर के होने पर क्रमशः अय, आय, अव और आव हो जाता है, इसे अयादि संधि कहते हैं। अर्थात प्लस से पहले तो क्या होना चाहिए? ए, ऐ, ओ, औ, इन चारों में से कोई सा भी स्वर हो, और प्लस के बाद में अन्य कोई सा भी स्वर हो तो क्या हो जाता है? ये जो ए की मात्रा है वो तो ऐ में बदल जाती है, जो ऐ की मात्रा है वो आय में बदल जाती है, जो ओ की मात्रा है वो अव में बदल जाती है, और जो औ की मात्रा है वो आव में बदल जाती है। कैसे? देखो, ए धन अ बराबर अ, मतलब ने धन अन। अब ने में आपको किसकी मात्रा दिख रही है? ए की मात्रा दिख रही है, और प्लस के बाद में क्या है? अस्वर दिख रहा है हमें, तो ए किसमें बदलेगा? अ में बदलेगा। अब यहाँ पे न आधा रह गया, जब हमने न में से एक अस्वर निकाला, ए की मात्रा निकाली, तो वो क्या रह गया हमारे पास में? ओनली आधा न रह गया। अब आधा न प्लस एक इसमें बदला हमने अय में, प्लस अन, ठीक है। अब क्या बन गया ये? नयन। आगे देखिए, गई धन अक। अब ऐ को किसमें बदला हमने? आय में बदला। अब आय ग में से ऐ निकाला तो वो ग आधा रह गया, ग आधा ग धन आ धन अक, तो क्या हो गया ये? गायक। क्या हो गया? अब ओ के उदाहरण देखते हैं। ये तो थे ए के और ऐ के। आगे देखिए, ओ धन अ बराबर क्या हो जाता है? अव हो जाता है, यानी ओ का क्या हो जाता है? अव हो जाता है। पो धन अन, अब प्लस से पहले वाले में किसकी मात्रा है? ओ की मात्रा है, और प्लस के बाद में क्या है? अ, तो अन्य स्वर आया तो ओ का क्या हो गया? अव हो गया। जैसे पवन, पौ धन अक क्या हो गया? पावक। औ का क्या हुआ? आव हो गया। फिर नौ धन एक, तो औ का क्या हुआ? आव हो गया। उदाहरण क्या आया हमारा? नाविक। अगर ए आता है तो ए का अय हो जाता है, ऐ आता है तो आय हो जाता है, ओ आता है तो अव हो जाता है और औ आता है तो आव हो जाता है। ये थी हमारी स्वर संधि। आगे देखते हैं व्यंजन संधि। क्या होती है व्यंजन संधि? देखो, स्वर संधि में स्वरों का मेल हो रहा था, व्यंजन संधि में प्लस से पहले और बाद में दोनों और व्यंजन हो सकते हैं और प्लस के एक और स्वर और व्यंजन भी हो सकते हैं, ठीक है। व्यंजन का व्यंजन से अथवा किसी स्वर से मेल होने पर जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि। जैसे शरत धन चंद्र, क्या हो गया? शरत चंद्र। अब देखो यहाँ पे प्लस से पहले क्या है? त आ रहा है, त क्या है? व्यंजन है, और प्लस के बाद में क्या है? च आ रहा है, च भी क्या है? व्यंजन है। तो दोनों व्यंजनों का मेल होने पर कौन सा विकार उत्पन्न हो रहा है? यहाँ पर आधा च रूपी विकार उत्पन्न हो रहा है, तो इसलिए क्या है? व्यंजन संधि कहलाती है। दो व्यंजनों का मेल हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। अब इसके कुछ नियम हैं, उन नियमों के आधार पर हम उन व्यंजनों में परिवर्तन करते हैं। कैसे करते हैं, आइए देखते हैं। पहला नियम, किसी वर्ग के पहले वर्ण क, च, ट, त, प का मेल किसी वर्ग के तीसरे अथवा चौथे वर्ण या य, र, ल, व, ह या किसी स्वर से हो जाए तो क का ग, च का ज, ट का ड और प का ब हो जाता है। कुछ समझ में नहीं आया? सिंपल सी लैंग्वेज में इसे समझो। अगर आपके पास में पहला वाला जो वर्ग है, यानी आपका जो पहला पद है, प्लस से पहले वाले जो शब्द हैं, इन शब्दों में क, च, ट, त, प यानी जो व्यंजन है आपके स्पर्श व्यंजन, उस स्पर्श व्यंजनों का पहला वर्ण आ जाता है और बाद में क्या आता है? प्लस के बाद में अगर क्या आ जाता है, तीसरा वर्ण आ जाता है, ठीक है, या फिर कोई स्वर आ जाता है, या फिर कोई चौथा वर्ण आ जाता है, या फिर य र ल व ह में से कोई वर्ण आता है, कोई व्यंजन आता है, तो वो जो आगे वाले जो पहले वर्ण है ना, वो सारे के सारे उसी वर्ग के तीसरे वर्ण में परिवर्तित हो जाते हैं। यहाँ आपको तेरह का तैंतीस करना है, एक तीन का तीन तीन करना है। जो पहला वाला वर्ण है वो किसमें बदल जाएगा? उसी वर्ग के तीसरे वर्ण में बदल जाएगा। जैसे दिक धन गज, दिग्गज। अब क है, कौन सा वर्ण है? पहला वर्ण है। अब इसी वर्ग का तीसरा वर्ग क्या है, तीसरा वर्ण क्या है? ग है। तो एक तीन को क्या करना है हमें? तैंतीस करना है, तेरह को तैंतीस करना है। तो क किसमें बदला? इसी वर्ग के तीसरे वर्ण में बदल जाएगा। तो क्या हो गया? दिग्गज हो गया। अब देखिए वाक धन ईश, अब क क्या है? पहला वर्ण है। इसके बाद में क्या है? स्वर है। अगर कोई भी स्वर आता है तो क्या करते हैं हम? क का ग, यानी एक का तीन कर देते हैं। क्या हो गया? वागीश हो गया। अच धन अंत, अब आधा च है, आधा च। अच्छा एक बात बताओ बच्चों, अगर यहाँ पे पूरा च होता तो क्या ये व्यंजन संधि होती? जी नहीं, ये व्यंजन संधि नहीं होती, ये स्वर संधि हो जाती, क्योंकि अ धन अ क्या होता है? आ होता है। ठीक है, आगे देखते हैं। अच धन अंत, तो ये अगर यहाँ पे अ होता तो क्या हो जाती? स्वर संधि हो जाती, लेकिन यहाँ पर च आधा है, इसमें कोई स्वर नहीं है, तो ये क्या हो गया? किसी भी वर्ग का पहला वर्ण हो गया और इसके बाद में कोई स्वर है तो च किसमें बदलेगा? इसी वर्ग के तीसरे वर्ण में बदलेगा। तो च छ ज, च किसमें बदला? ज में बदला, अ उसमें जुड़ा तो ज पूरा हो गया। क्या हो गया हमारा उदाहरण? अजंत। ठीक है, फिर देखिए षट धन आनन, अब ट है, ट वर्ग का तीसरा व्यंजन कौन सा होता है? तीसरा वर्ण कौन सा होता है? ड। तो क्या हो गया ये? षडानन। अप धन ज क्या हो गया? अब्ज। आइए आपको बात समझ में कि अगर आपके पास में प्लस से पहले कचट तप में से कोई भी व्यंजन है, यानी किसी वर्ग का पहला वर्ण है और प्लस के बाद में कोई किसी भी वर्ग का तीसरा या चौथा वर्ण य र ल व ह या फिर कोई स्वर है, तो एक का तीन हो जाता है। अर्थात पहला वर्ग, पहला वर्ण जो है वो उसी वर्ग के तीसरे वर्ण में बदल जाता है। आगे देखिए दूसरा, पहला नियम था हमारा तेरह को तैंतीस करना। अब दूसरा नियम क्या कहता है हमारा? दूसरा नियम कहता है कि यदि किसी वर्ग के पहले वर्ण में कचट तप का मेल न या म वर्ण से हो तो उसके स्थान पर उसी वर्ग का पांचवा वर्ण हो जाता है। वहां तेरह का तैंतीस करना था, यहाँ पंद्रह का पचपन करना है। कैसे करना है देखो, वाक धनमय वांगमय कैसे हुआ? अब देखो प्लस से पहले क्या है? कचट तप में से एक वर्ण है, कौन सा? क। अब प्लस के बाद में क्या है? म है। तो क्या नियम क्या कहता है हमारा? अगर म या न में से कोई वर्ण है और उससे पहले क्या है? क च ट त प में से कोई एक वर्ण है तो वह पहला वर्ण उसी वर्ग के पांचवें वर्ण में परिवर्तित हो जाता है। तो वाक धन में वाक क का पांचवा वर्ण क्या होता है? अंग। तो क्या हो गया ये? वांगमय। फिर देखिए अच धन नाश, तो च वर्ण का पांचवा वर्ण कौन सा होता है? इय। जो च वर्ग है उसका पांचवा वर्ण क्या होता है? इय। तो क्या हो गया? अयनाश। फिर देखिए षट धन मास, तो ट वर्ग का पांचवा वर्ण कौन सा होता है? अण। तो अण आधा, क्योंकि ट आधा है यहाँ पे इसलिए अण भी आधा आएगा, तो क्या हो गया ये? षण्मास। उत धन नयन उन्नयन, अपधनमय अम्मय। उत त वर्ग का पांच, त वर्ग का पांचवा वर्ण कौन सा होता है? न। और प वर्ण का, प वर्ग का पांचवा वर्ण कौन सा होता है? म। तो क्या हो गया? अम्मय। आगे देखिए त का मेल ग घ द ध ब भ य र व या किसी स्वर से हो जाए तो द हो जाता है। अब तीसरा नियम क्या कहता है कि प्लस से पहले आधा त है और प्लस के बाद में दूसरा या तीसरा वर्ण है या फिर य र व है या कोई भी स्वर है तो वो जो त है, जो आधा त है, वो किसमें परिवर्तित हो जाता है? द में परिवर्तित हो जाता है। जैसे सत धन भावना, तो त के बाद में क्या आया? भ आया, तो ब भ कौन सा वर्ण है? दूसरा वर्ण है, तो किसमें बदलेगा? त द में बदलेगा। क्या हो गया? सद्भावना। जगत धन ईश, क्या हो गया? जगदीश। त किसमें बदला? द में, क्योंकि क्या दे रखा है? त के बाद में कोई भी स्वर हो तो भी द में बदल जाता है। भगवत धन भक्ति, वही पहले वाले उदाहरण की जैसे देखो भगवत भक्ति। फिर सत धन धर्म, सतधर्म, सद्धर्म, क्या हुआ? सद्धर्म। आगे देखिए ये हमारे तीन नियम हुए। चौथा नियम कहता है कि त से परे च या छ होने पर, त से परे यानी प्लस से पहले त हो और प्लस के बाद में क्या हो? च या छ होता है तो वो च में बदल जाता है। ज या झ होता है तो वो ज में बदल जाता है। ट या ठ होता है तो वो ट में बदल जाता है। ई सॉरी ड या ड होने पर होने पर वह किसमें बदल जाता है? ड हो जाता है। ल होने पर वो ल हो जाता है। ठीक है, कैसे? उत धन चारण, उच्चारण, जो प्लस है, प्लस से पहले क्या है? आधा त है, और प्लस के बाद में क्या है? च है, तो जो आधा त है वो किसमें बदल जाएगा? आधे च में बदल जाएगा। सत धन जन सज्जन, उत धन लास उल्लास। आगे देखिए त का मेल यदि श से हो तो त का तो च हो जाता है और श का छ बन जाता है। त का तो श, त का क्या बन जाता है? च बन जाता है और श का क्या बन जाता है? छ बन जाता है। जैसे उत धन श्वास क्या हो गया? उच्छ्वास। उत धन शिष्ट क्या हो गया? उच्छिष्ट। सतधन शास्त्र क्या हो गया? सच्छास्त्र। त का तो च हो जाएगा और श का क्या हो जाएगा? छ हो जाएगा। ठीक है, ये हो गए हमारे पांच नियम। अगला नियम देखिए, त का मेल यदि ह से हो तो त का द और ह का ध हो जाता है। ठीक है, यदि त का मेल किससे हो? ह से हो, तो त का तो क्या हो जाएगा? द हो जाएगा और ह का क्या हो जाएगा? ध हो जाएगा। कैसे? उत धन हार, त का क्या हुआ? द, ह का क्या हुआ? ध, तो क्या हो गया? उद्धार। उत धन हरण, उद्धरण। तत् धन हित, तद्धित। त का क्या हुआ? आधा द और ह का क्या हुआ? ध हो गया। ठीक है, छह नियम हुए हमारे। सातवां नियम देखिए, स्वर के बाद यदि छ वर्ण आ जाए तो छ से पहले च वर्ण बढ़ा दिया जाता है। अब यहाँ पर प्लस से पहले क्या है? स्वर, और स्वर के बाद में क्या है? छ। और यदि स्वर के बाद में छ व्यंजन आता है तो क्या होता है? उसके आगे च का आगम हो जाता है, च आ जाता है। कौन सा च? आधा च आ जाता है। जैसे स्वदन छंद क्या हो गया? स्वच्छंद। अब देखो यहाँ स्व में क्या है? अ है, और पीछे वाले शब्द में क्या है? छ है, तो क्या हो जाएगा यहाँ? आधे च का आगम हो जाएगा, आधा च आ जाएगा अपने आप, तो क्या हो जाएगा ये? स्वच्छंद। नेक्स्ट देखिए, आदन छादन आच्छादन, संधिदन छेद संधिच्छेद, अनुधन छेद अनुच्छेद। आई बात समझ में? आगे देखिए, यदि म के बाद क से म तक कोई व्यंजन हो तो म अनुस्वार में बदल जाता है। यदि प्लस से पहले तो क्या है? म है, और प्लस के बाद में स्पर्श व्यंजन में से कोई सा भी व्यंजन है तो म किसमें बदल जाता है? अनुस्वार में बदल जाता है। जैसे किम धनचित किंचित, सम धनकल्प संकल्प, सम धनतोष संतोष, सम धनपूर्ण संपूर्ण। जितने भी म है वो किसमें बदल गया? अनुस्वार में बदल गया। आगे देखिए, म के बाद म का द्वित्व हो जाता है। यदि म का मेल म से हो रहा है तो वो द्वित्व व्यंजन में परिवर्तित हो जाता है। जैसे समधनमति सम्मति, समधनमान सम्मान। ठीक है, आगे देखिए, म के बाद य, र, ल, व, श श, स, ह में से कोई व्यंजन होने पर म का अनुस्वार हो जाता है, ठीक है। यदि म के बाद में क से लेकर के म तक का कोई व्यंजन हो तो भी म अनुस्वार में बदल जाता है। और यदि म के बाद में य, र, ल, व अंतस्थ व्यंजन, श श, स, ह उत्क्षिप्त व्यंजन आते हैं, सॉरी उत्क्षिप्त नहीं, ऊष्म व्यंजन आते हैं, तो भी क्या होता है, वो अनुस्वार में बदल जाते हैं। जैसे समधन योग संयोग, समधन विधान संविधान, समधन शय संशय और समधन समधन सार संसार, ठीक है। ये थी हमारी व्यंजन संधि। आगे देखते हैं हम विसर्ग संधि। विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आने पर विसर्ग में जो विकार होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जो प्लस से पहले विसर्ग आता है उस विसर्ग में परिवर्तन होना आवश्यक है। उस विकार को ही क्या कहा जाता है, विसर्ग संधि कहा जाता है। इसके भी कुछ नियम हैं जिन्हें हम परिवर्तित करते हैं। विसर्ग को कैसे परिवर्तित करते हैं, आइए देखते हैं। विसर्ग के पहले यदि अ और बाद में भी अ अथवा वर्गों के तीसरे, चौथे, पांचवें वर्ण अथवा य, र, ल, व हो तो विसर्ग के क्या, विसर्ग क्या बन जाता है, ओ बन जाता है। जैसे मनः धन अनुकूल मनोनुकूल, अध धन गति अधोगति, मनः धन बल मनोबल, ठीक है। क्या है, अ के बाद में क्या है, अ हो या वर्गों के तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण हो या फिर य, र, ल, व में से कोई हो तो विसर्ग किसमें बदल जाता है, ओ में बदल जाता है। पहले वाले उदाहरण में क्या है, अ है, दूसरे दूसरे वाले उदाहरण में तीसरा वर्ण यानी ग है, और तीसरे वाले उदाहरण में क्या है, ब, ब भी क्या है, प, फ, ब, तीसरे नंबर का व्यंजन होता है। आगे देखिए, विसर्ग से पहले अ आ को छोड़कर कोई स्वर हो और बाद में कोई स्वर हो, वर्ग के तीसरे, चौथे, पांचवें वर्ण अथवा य, र, ल, व, ह में से कोई हो तो विसर्ग का र या आधा र हो जाता है। अर्थात यदि विसर्ग के पहले अ और आ को छोड़ दो, अगर इनके अलावा कोई अन्य स्वर है, ठीक है, और वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण या फिर य, र, ल, व में से कोई है तो क्या हो जाता है, वो विसर्ग जो है र में परिवर्तित हो जाता है। जैसे निधन आहार निराहार, निधन आशा निराशा, निधन धन निर्धन, ठीक है। अगला नियम है, विसर्ग से पहले कोई स्वर हो और बाद में च, छ या श हो तो विसर्ग का श हो जाता है। जैसे निधन चल, क्या हो गया विसर्ग का यहाँ श हो गया, तो हमारा उदाहरण क्या हो गया, निश्चल। निधन छल हमारा उदाहरण हो गया निश्चल। दूधन शासन हमारा उदाहरण हो गया दुशासन, ठीक है। आगे देखिए, विसर्ग के बाद यदि त या स हो तो विसर्ग स बन जाता है। नमः धनते, अब यहाँ पर विसर्ग के बाद में क्या है, त है, तो विसर्ग किसमें बदल गया, आधे समय बदल गया, तो क्या हो गया, नमस्ते। निधन संतान निसंतान, दूधन साहस दुस्साहस।
आखिरी नियम है, विसर्ग से पहले अ या आ हो और बाद में कोई अन्य स्वर हो तो विसर्ग का लोप हो जाता है और ये जो आगे वाला स्वर है वो दीर्घ हो जाता है। जैसे नी धन रोग नीरोग, इसमें न पे बड़ी की मात्रा आएगी और नी धन रस नीरस। ठीक है बच्चों, ये थी हमारी संधि। फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।